नमस्ते friends and welcome to another session of Quick Fix Pro. आशा करता हूँ आप सभी लोग अपने घरों पे स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, तहे दिल से शुक्रिया। आज हम बात करने वाले हैं इस गियर नॉब को रिमूव करने के बारे में, ठीक है। ये ऊपर की जो गियर नॉब है इसको कैसे रिमूव किया जाए वो मैं आपको बताने वाला हूं आज, ठीक है। पर उससे पहले मैं आपके साथ में कुछ जानकारी शेयर करना चाहता हूं जो मेरे दिल की बात है। जितने भी सर मेरे पुराने सब्सक्राइबर हैं, जब ये चैनल नया नया बना था उस टाइम से जो लोग मेरे साथ जुड़े हैं वो इस चीज़ को जानते भी हैं। काफ़ी बार उन लोगों ने रिक्वेस्ट किया था मेरे को म्यूज़िक सिस्टम के ऊपर में वीडियो बनाने के लिए, और मैं इसके लिए बहुत कतराता था। मैंने काफ़ी लोगों को बोला भी था कि सर मेरे को इसके बारे में जानकारी नहीं है। उसका रीज़न यही था, सिंपल, मैं जानता था कि जिस दिन मैंने ये वीडियो बना दी उस दिन पचड़ा शुरू हो जाएगा बिना मतलब का, ठीक है, बेमतलब का। मैं एक्चुअल में सच बताऊँ पीस लविंग आदमी हूँ सर, मैं अपनी भी ज़िंदगी में शांति से जीना चाहता हूँ और दूसरों की को भी शांति से जीना देना चाहता हूँ, ठीक है। लिव एंड लेट लिव, यही मेरा फंडा है, सिंपल। अब प्रॉब्लम ये हुआ है कि मैंने पूरी कोशिश किया था, जितना मेरे पास इन्फॉर्मेशन था, जितनी भी जानकारी थी छोटी मोटी, वो मैंने सारी आपको पिछली दो तीन वीडियोस में देने की कोशिश करी थी, इसीलिए वो वीडियोस लंबी भी बनी है। पर उसके बावजूद अगर किसी के साथ में अगर कुछ अनहोनी हुई है उसके लिए माफ़ी चाहूँगा सर। मेरे पास में जो इन्फॉर्मेशन था वो आपको मैंने दिखाया भी है करके, और सामने में कोई चीज़ छुपी नहीं थी। उसके बावजूद अगर आप गलती कर रहे हैं तो उसके लिए मैं रिस्पॉन्सिबल नहीं हूँ, ये पहले भी मैंने आपको बता चुका हूँ ऑलरेडी। देखो, आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करते हो या नहीं करते हो उससे मत फ़र्क नहीं पड़ता। फ़र्क किस चीज़ से पड़ता है कि आप सही जानकारी देख के उसको सही तरीके से कर रहे हो नहीं कर रहे हो। मतलब मेरा कहने का ये है कि आपका नुकसान नहीं होना चाहिए। आप चाहे चैनल सब्सक्राइब करो या ना करो, पर आपका नुकसान नहीं होना चाहिए किसी भी सूरत पे। पर वो नुकसान आप फिर भी कर बैठते हैं, आप क्यों कर बैठते हैं मुझे समझ में नहीं आता है। क्लियरली जब किसी वीडियो पे मैंने लिखा है कि ये आपके लिए नहीं बनी है तो आपको वो काम नहीं करना है, सिंपल सी बात है, है ना। तो अब बिना मतलब से पुश करने का कोई फ़ायदा नहीं है। सॉफ्टवेयर वाली चीज़ें हैं, अगर उड़ गया सिस्टम तो ख़त्म, कहानी ख़त्म। चालीस पैंतालीस हज़ार रुपये की यूनिट है यार। तो मैं फिर से आपको एक बार चेतावनी देना चाहता हूँ, कॉशन करना चाहता हूँ कि सर काइंडली अगर आप रिस्क नहीं उठा सकते हैं तो उन वीडियोस को देख के ललचा के उसमें मत जाना, वो काम मत करना। आपके काफ़ी कमेंट्स आते थे तो इसलिए मैंने वीडियो बना दिया, वो मैं बनाना बिल्कुल भी नहीं चाहता था। मेरा ये काम ही नहीं है, मैं इस काम को करना ही नहीं चाहता हूँ कभी भी, ठीक है। सिंपल सी बात बता रहा हूँ यार, सिंपल आदमी हूँ, सिंपल ज़िंदगी जीना पसंद करता हूँ, सच बताऊँ तो। तो मुद्दे पे आते हैं, और मुद्दा ये है कि इस गियर नॉब को ऊपर वाले को कैसे रिमूव किया जाए। अब इस गियर नॉब को रिमूव करने के लिए मैं आपको बता दूं, मारुति वगैरह की जो गाड़ियां होती हैं, जैसे वैगनार हो गया, ऑल्टो हो गया, या फिर और भी कोई गाड़ी है, उसमें इसको रिमूव करके निकालना पड़ता है। आप इसको ऐसे घुमाएंगे तो घुमाने पे ये निकल जाएगी। ये पूरा कंसोल आपको मैंने निकाल के दिखाया था, साथ में बताया भी था कि इसकी मेंटेनेंस कैसे की जाती है पूरे आपके गियर लीवर की। उस वीडियो की आपको मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप अच्छे तरीके से इसको मेंटेन कर पाओगे। पर अगर इसी को निकालना है खाली आपको ऊपर वाली नॉब को, तब इसको निकालना बड़ा सिंपल है, पर ध्यान से देखिएगा, नुकसान मत करना सर।
तो इस गियर नॉब को रिमूव करना बिल्कुल अलग तरीका है, मारुति की तरह आपको घुमाना नहीं है। आपको करना सिर्फ इतना है कि यहाँ पे जो ये गैप बन रखा है ना, मैं आपको क्लियरली दिखा देता हूँ।
तो ये वाला जो गैप है ये तो है आपका पुश लीवर, ठीक है। तो आपको यहाँ से नहीं पकड़ना है, यहाँ से पकड़ना है ऐसे करके, ठीक है।
तो इस तरह से आप पकड़ेंगे, राइट। इस तरह से आपको दोनों फिंगर अपनी जो है वो यहाँ पे ऐसे फंसानी है, ठीक है। और इसको सिंपली खींच देना है ऊपर की तरफ। मैं आपको एक बार करके दिखा देता हूँ, ठीक है। ये पकड़ा और ये खींच के निकाल लिया बाहर, ठीक है। तो इसमें साथ में ये स्प्रिंग निकला है एक, ठीक है। इसको निकाल लगाना भी मैं आपको सिखा दूंगा कैसे लगाते हैं वापस। और ये आपकी गियर नॉब जो है वो निकल के बाहर आ चुकी है। तो कुछ ऐसी ये आपकी गियर नॉब दिखती है और ये काफ़ी हैवी है, बहुत वजन है इसका, मतलब रियली बहुत ज़्यादा वेट है इसका, अच्छा खासा वेट है। और ये, ये जो आपके आ, ये पिन लग रखे हैं ना, ठीक है, इनमें जाके इंसर्ट हो जाती है, खाली लॉक सा लग रखा है एक और कुछ नहीं है, ठीक है। ये जो तीन लॉक देख रहे हैं ना, ठीक है, ये जाके यहाँ पे फंस जाते हैं, ये इसमें और इसमें, तो ये तीनों लॉक में जाके ऐसे ये इंसर्ट हो जाती है। और इसी तरीके से आप जो है इसको भी बाहर निकाल सकते हैं, इसको भी बाहर निकालना बड़ा आसान है, ठीक है। तो ये आपकी जो पुल वाला लीवर है ये आसानी से बाहर निकल आएगा, ठीक है। बड़ा सिंपल है निकालना इसको, कोई खास रॉकेट साइंस नहीं है। अब वापस बैठाने के लिए आपको ये वाला जो साइड है ना, ठीक है, जो ये वाला साइड है वो इस तरफ आएगा ऐसे, ठीक है। मैं दिखा देता हूँ, ये वाला साइड हमेशा इस तरफ रहेगा, ठीक है, ऐसे रहेगा ये, राइट। और इसी तरह पहले इसको इंसर्ट करना है अंदर में। तो ये एक बार ध्यान से देख लीजिए, ठीक है, ये वाला जो साइड है ये बाहर की तरफ आएगा और इसी तरह आपको पहले ये इंसर्ट कर देना है, ठीक है। जितना अंदर जाएगा उतना जाने देना है, यहां तक ये घुसेगा। जब यहां तक ये चला गया अंदर, पहले हमने ये घुसा दिया इसको, उसके बाद में अपने को ये जो स्प्रिंग है ना, ठीक है, स्प्रिंग को वापस फिट कर देना है, ठीक है, यहाँ पे ऐसे खाली इंसर्ट कर देना है। अब ये स्प्रिंग इंसर्ट करने के बाद में ये गियर नॉब है हमारी, ठीक है, फ्रंट फेसिंग इस तरफ है, राइट। तो इसको यहाँ पे खाली रखेंगे एक बार, जब देखेंगे कि सही तरीके से टिक गया है ये, तो इसको पुश कर देंगे नीचे की तरफ, ठीक है। तो नीचे की तरफ पुश कर देंगे और एक बार थोड़ा झटका दे के देखेंगे कि लग रहा है कि नहीं लग रहा है। और ये स्प्रिंग फंक्शन भी आपका काम शुरू करना शुरू कर दिया है, ठीक है। तो ये गियर नॉब आपका वापस लग गया। तो आशा करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। कांड मत कीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।